आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
क्वेश्चन में दिया हुआ three sec inverse of one by x minus sine inverse of four x cube minus three x की वैल्यू अपने को निकाल देनी है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, जो sec inverse of one by x क्या होगा, ये होगा कॉस इनवर्स ऑफ एक्स। कब कंडीशन होगी, जब एक्स मेरा माइनस वन से वन में बिलोंग करना चाहिए, ठीक है। अदरवाइज ये, आ, ये डिफाइन ही नहीं होगा। अगर डिफाइन हो रहा है तो ऑब्वियसली एक्स जो है माइनस वन से वन में वेरी कर रहा होगा। तो इसको तो मैं लिख सकता हूँ three cos inverse of x minus, और जो sine inverse of minus x होता है माइनस साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। तो माइनस साइन इनवर्स एक्स को लिख सकता हूँ मैं प्लस का sine inverse of minus x, तो sine inverse of three x minus four x cube लिख दिया है, ठीक है। अब देखिए ये sine inverse of three x minus four x cube में अब कंडीशन क्या होगी, अगर डिफाइन हो रहा है तो three x minus four x cube minus one से वन तक जा रहा होगा, ठीक है। अब इसमें भी होता है कि अगर मेरा इसको मैं अगर एफ एक्स मानता हूँ यहाँ पे sine inverse of three x minus four x cube, ठीक है। इफ अगर ये मेरा एक्स कहाँ से कहाँ तक जाएगा, माइनस वन से माइनस वन बाई टू, तो, तो ये क्या दे देगा मेरा यहाँ पे अगर मैं देखूँ सो ये मिलेगा माइनस के pi plus three sine inverse x, ठीक है। और अगर मेरा एक्स की value minus one by two से लेके कहाँ तक जाए, वन बाई टू तक जाए, तो ये वैल्यू दे देगा मेरा प्लस का थ्री साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। और अगर वन बाई टू से लेके एक्स मेरा कहाँ तक जाए, वन तक जाए, तब वैल्यू देगा ये pi minus three sine inverse x, ठीक है। क्योंकि जो x की जो वैल्यू है ये माइनस वन से वन के बीच में होनी चाहिए। अगर इसको सॉल्व करूंगा तो ये माइनस वन बाई टू और वन बाई टू पे ब्रेक होगा, ठीक है। सो यहाँ पे ये देखिए, ये तो हो गया three cos inverse of x. तो मैं मान के चलता हूँ कि जो x की वैल्यू है माइनस वन से माइनस वन बाई टू है, तब तो ये कितनी वैल्यू आ गई, ये तो three cos inverse x minus pi minus three sine inverse x, ठीक है। सो मेरा जो ये टोटल अगर मैं इस फंक्शन को जी एक्स मानता हूँ तो ये अब जी एक्स मेरा क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे ये हो जाएगा three cos inverse x minus pi minus three sine inverse x, ठीक है। कब, जब एक्स की वैल्यू माइनस वन से माइनस वन बाई टू हो। थ्री कॉस इनवर्स एक्स क्या करना है, प्लस में ये ऐड कर देना, ठीक है, plus three sine inverse x, ये होगा जब माइनस वन बाई टू से एक्स मेरा जाएगा वन बाई टू तक, और जब एक्स वन बाई टू से वन तक जाएगा तब ये होगा थ्री कॉस इनवर्स एक्स, वो तो माइनस वन से वन में थ्री कॉस इनवर्स एक्स होने वाला है, उसके बाद तो डिफाइन ही नहीं होगा, ठीक है, minus three sine inverse x, ठीक है।
तो पहले वाले से अगर मैं देखूँ तो थ्री कॉस इनवर्स एक्स ये कितना आ गया यहाँ से इस तरह डिफाइन हो गया, ठीक है। तो ये सेकंड वाला तो मेरा cos inverse x plus sine inverse x ये कितना होता है, पाई बाई टू हो जाएगा, ठीक है। एक्स माइनस वन से वन होना चाहिए, ये तो माइनस वन से बनी है, तो ये तो मेरा जी एक्स फाइनली यहाँ से हो जाएगा। अगर एक ही टर्म में कन्वर्ट करूँ इसको, सो ये आ जाएगा three into cos inverse x minus sine inverse x, ठीक है, माइनस पाई एक्स अगर मेरा माइनस वन से माइनस वन बाई टू गया, थ्री पाई बाई टू हो जाएगा जब एक्स मेरा माइनस वन बाई टू से वन बाई टू गया, और three into cos inverse x minus sine inverse x हो जाएगा जब मेरा एक्स वन बाई टू से वन गया, ठीक है। तो इस तरह से मेरा ये क्या होगा, फंक्शन तीन पार्ट्स में ब्रेक हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।